दोस्तों क्या आप अपने मुबाइल में Airtel का C में उज़ करते हैं क्या आपको जानना है कि हमारे नेट का MB कितना बचा हुआ है या फिर आपको ये जानना है कि हमारी जो वैलेडिटी है वो कब एक्सपायर कर रही है अगर हां तो फिर आप इस वीडियो को अंतक वाच किज यहां पर मैं Play Store को Open किया हूँ और यहां पर आपको इस सर्च बॉक्स में टाइप करना होगा My Airtel यहां पर आप My Airtel टाइप किजिएगा और दोस्तों यह जो एप है Airtel Thanks आप इसे डाउनलोड कर लिजेगा दोस्तों यह Airtel का Official Ape है मैं अपने फोन में इसे डाउनलोड क करके रखाऊं और इसे मैं यहां से ओपन कर रहा हूँ दोस्तों यहां पर यह एप ओपन हो जाने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखता है तो यहां पर आपको क्लिक करना होगा Let's Started पर और यहां पर आपको अपने फोन में परमिसन देना होगा यहां पर आप पर आप क्लिक कीजिएगा Send Opty और आपके फोन पे एक Opty आएगा उस Opty को यहां पे डालना होता है जैसे मेरे फोन पर यह Opty आ चुका है और यह Auto Fill Up भी हो चुका है जैसे आप यहां पर देख रहे हैं कि यह फिल भी हो चुका है अगर आपके फोन में यह Opty Fill Up नहीं हो रहा ह तो आप message में दिये गए Opt को यहाँ पे डालिएगा और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे music, travel या फिर movie का यह सब option मिलता है तो यहाँ पे आप क्लिक कीज़ेगा not now पे और इसके बाद दोस्तों आपको फिर से permission देना होता है आप एलाव पे क्लिक कर दीज़ेगा और यहाँ प तो यहाँ पे 2GB बचा हुआ है और यहाँ पे मेरा validity दिखला रहा है कि मेरा 31 दिन के बाद validity expire हो जाएगा मुझे फिर से recharge करना पड़ेगा दोस्तों इस एप की मदद से आप चाहें तो अपने ATL की नंबर को recharge भी कर सकते हैं और यहाँ पे अगर आपके phone में coupon होगा तो आप आपको coupon भी दिखलाई दियेगा जैसे यहाँ पे मेरे phone में दिखलाई दियेगा 50 का coupon है और 40 coupon अभी बचा हुआ है मतलब कि मैं अपने ATM कार्ट से recharge करूँगा तो यह 50 मेरा discount हो जाएगा यह coupon यहाँ पे apply हो जाएगा